गुड मॉर्निंग, मैं ममता वाजपेयी। तो चलिए आज मैं अपना बेडशीट का कलेक्शन दिखाती हूँ। मुझे बहुत शौक़ है बेडशीट कलेक्ट करने का, और मैं इन्हें ख़रीदते समय क्या-क्या ध्यान रखती हूँ, और हम जब बेडशीट बिछाएं तो कुछ छोटी-छोटी टिप्स होती हैं जिन्हें मैं ध्यान में रखती हूँ। हो सकता है कि आप उससे असहमत भी हों, पर मैं आज बातें करूँगी इस बारे में बहुत सारी। सबसे पहले तो जो मेरा ये बेडरूम है, मैं इसमें ये वाइट बेडशीट बिछाई है मैंने। वाइट मुझे बहुत पसंद है। ये बेडशीट मैं पहले भी दिखा चुकी हूँ एक वीडियो में, मैं उसका लिंक दे दूँगी तो आप देख, देख लीजिएगा कि मैंने क्यों बिछाई है। इस पर मैंने डिटेल में बात की है। पर आज मैं बताती हूँ कि ये मेरा जो रूम है ये दस बाई दस का है। फर्नीचर जो है ना, पलंग ब्राउन, डार्क ब्राउन कलर है, और अलमारियाँ जो रखी हैं वो भी डार्क ब्राउन कलर की हैं। तो कमरे में डार्क कलर बहुत ज़्यादा है। और हाँ, जो विंडो पे पर्दे हैं ना वो भी ब्राउन है और बड़े बड़े प्रिंट के हैं। तो जब चारों तरफ डार्क कलर है, पर्दे बड़े बड़े प्रिंट के हैं, तब हमें बेडशीट न्यूट्रल शेड की बिछाना चाहिए। उससे क्या होगा कि कमरा बड़ा दिखेगा। और इसके लिए वाइट ही कंपलसरी नहीं है, आप लाइट शेड का कुछ भी ले सकते हैं। लाइट शेड होने से चूँकि वॉल सफ़ेद है और उस, इससे मैच करता हुआ जब मैं जब भी वाइट बिछाती हूँ तो मेरा कमरा उजास से भर जाता है, बहुत खूबसूरत लगता है। अब दूसरी बेडशीट, और ये काफ़ी मोटी है टेक्सचर में, ग्लेज कॉटन की है। जो एम्ब्रॉयडरी वाली है वो करीब आठ साल पुरानी है और इतनी पुरानी ये भी है। मैंने कहा ना मुझे बहुत बहुत शौक़ है बेडशीट का, तो मैं जब भी कहीं जाती हूँ बहुत सारे चादरें ख़रीद के लाती हूँ। और मैक्सिमम तो मैंने ग्वालियर से ख़रीदे हैं क्योंकि मेरा मायका है वहाँ, तो वहाँ की दुकानें मेरी परिचित हैं। तो ये बेडशीट मैं ऊपर वाले बेटे के बेडरूम में बिछा कर आपको बताऊंगी, और वो रूम साइज़ ज़्यादा बड़ी है। देखिए बिछने के बाद कैसी लग रही है। अब जब मैंने यहाँ बिछाई है तो क्या ध्यान में रखा है आप वो भी नोटिस कीजिए। हम जब भी बेडशीट बिछाएं तो दीवालों का रंग, पर्दों का रंग और आसपास जो फर्नीचर रखा है उस सब का मैच करके, ऐसा मैं बिल्कुल नहीं कह रही हूँ कि बिल्कुल एक जैसा कलर लें, लेकिन एक जो मैचिंग शेड होता है, जैसे कि इस बेडशीट में ऑरेंज का डार्क शेड है, मेरा ये जो पर्दे हैं इनमें भी ऑरेंज का लाइट शेड है, और जो फ्लोर है वो वाइट है और पिस्ता कलर की दीवारें हैं, लाइट शेड है। तो जो पिस्ता कलर की दीवारें हैं उनसे मैच करते हुए डार्क ग्रीन के पौधे रख दीजिए आप, और ऑरेंज या लाइट ग्रीन भी है, पिस्ता ग्रीन है तो लाइट ग्रीन की बेडशीट, ऑरेंज की बेडशीट, और हाँ देखिए आप पर्दों में ऑरेंज का ही मिक्स है, और जो दूसरे कलर की पत्नी ऑरेंज और ग्रीन का ही मिक्स है। और ये जो टेबल लैंप रखा है ये भी खूब कलरफुल है। तो कुल मिला के सब चीज़ ऐसा नहीं लग रही कि कोई चीज़ मैच नहीं हो रही है।
सब चीज़ एक दूसरे से रिजेंबल कर रही है और बालकनी से झांकती हुई ये ऑरेंज खिली हुई फूल, फूलों की बेल, फायर बुश की बेल है ये, और इन दिनों खूब खिल रही है। तो तीसरा चादर और दिखाती हूँ मैं, फिर वाइट पे आ गई हूँ। वाइट मेरी कमज़ोरी है। वाइट बिछाना हमेशा ही खूबसूरत होता है, बस अगर आप मेंटेन कर पाते हैं तो। घर में बच्चे नहीं हो तो आप ज़रूर बिछाएं, और अगर रोज़ नहीं बिछा रहे हैं तो ओकेजनली तो ज़रूर बिछाएं। और इस बेडशीट में भी, ये भी मेरी बहुत पुरानी, जो मैंने सबसे पहले दिखाई थी मेरे बेडरूम में, वो और ये एक साथ ली थी, और ये उस समय हमें बारह सौ की मिली थी। एक थ्रेड सिंथेटिक है, बाकी कॉटन है। <clears throat> एम्ब्रॉयडरी जो है वो मशीन से की हुई है, लेकिन आप इत्तफाक देखिए कि पर्दों में जो फ्ला जो फूल है उनका जो शेड है और जो बेडशीट में जो फूल है वो शेड देखिए मैच कर रहा है। ऑरेंज का ही शेड है, बिल्कुल इक्वल नहीं है। और जो ये प्लाई का शेड है ये भी इससे मैच कर रहा है। <clears throat> तो हम वॉल का कलर तो चेंज कर नहीं सकते। जब हम वाइट बिछाते हैं और वाइट पे हल्का फ्लोरल कुछ उस तरह का ले लेते हैं, ये ग्रीन डंडियाँ हैं, पिस्ता कलर वॉल से मैच कर जाती हैं। तो कुछ कुछ थोड़ा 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 जब हम आँखों को सब मिला के देख देखते हैं ना, तो कुछ ऐसा नहीं दिखता कि कुछ बीच में बहुत मैच नहीं है, सब कुछ मर्ज हो जाता है एक साथ। ये आप जब खुद करके देखेंगे आपको खुद समझ में आएगा। मैं आपको आज भड़कीले चादर भी बिछा के दिखाऊंगी। मेरे पास बहुत ज़्यादा कलेक्शन है, तो मैं आज, मतलब आज का वीडियो तो बहुत लंबा हो जाएगा, कुछ चादर बिछा के आज दिखाऊंगी, फिर मैं अपना बाकी का कलेक्शन भी बाद में दिखाऊंगी। तो ये पर्दे देखिए आप, पर्दों से वो चादर बिल्कुल बिल्कुल मिक्स मैच हो रहा है। <clears throat> और हाँ, ग्रीन कलर पौधे ज़रूर ऐड करें। देखिए पिस्ता दीवालों में डार्क ग्रीन पौधे बहुत अच्छे लग रहे हैं। बाहर भी कैनोपी बनी हुई है, तो मंडपम है बेल का। रूम साइज बड़ी है, मेरे ख्याल से अठारह बाई दस बाई अठारह का होगा ये, मुझे एग्जैक्ट साइज़ नहीं पता है, पूछना पड़ेगा श्रीमान जी से, <laughs> उनको ही सही पता होगा। तो देखिए आप पर्दे शेयर हैं बिल्कुल, और उस ट्रांसपेरेंट पर्दों में से झांकती हुई ये बेल और सब सब मिलाकर एक मतलब पीसफुल सा रूम आपका लग रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं लग रहा। और रूम साइज इससे ना, जब वाइट बिछाते हैं लाइट शेड, तो रूम साइज छोटी नहीं होती। हमेशा ये ध्यान रखना चाहिए, अगर रूम छोटा है, जैसे मेरा जो मेरा बेडरूम था वो रूम साइज़ दस बाई दस का था, तो वाइट बेडशीट मैंने इसलिए बिछाई थी। ये तो रूम साइज़ बड़ा है लेकिन अभी और बड़ा लग रहा है। और पिस्ता कलर भी पीसफुल होता है, वाइट भी पीस के लिए होता है, बस आप <laughs> धोते में थोड़ा मेंटेन कर सकें।
और मैं ये भी नहीं करती कि पिलो कवर के पास पिलो की जगह बहुत सारे कुशन लगाना मुझे नहीं अच्छा लगता, क्योंकि जब हम सोते हैं तो जो एक सिंपल दो पिलो में जो मज़ा आता है ना, वो कुशन एक्चुअली डेकोरेशन के लिए होते हैं। मैंने लगाए भी हैं एक दो बार, मैं वो भी दिखाऊंगी, पर प्रैक्टिकली मुझे लगता है कि पिलो बेहतर है। <clears throat> अगली बेडशीट देखिए आप, ये थोड़ी ब्राइट है और ये मेरे बेटे ने गिफ्ट की थी। ये गुजरात से कच्छ का काम है, देखिए इसमें हैंडवर्क है, नीचे अस्तर लगा हुआ है, प्योर कॉटन की है, अभी धुली नहीं है तो मैं रिव्यू नहीं दे सकती कि कैसी है क्या है, पर उसमें देखिए कलर कितने सारे हैं ब्राइट। और ये भी इत्तेफाक देखिए कि मेरी जो दीवालों के कलर हैं और जो मेरे पर्दे के कलर हैं, जो मेरे फ्लोर का, सबसे मैच हो रहा है। तो आप ये कभी मत डरिए कि हम कहाँ तक पर्दे से मैच करते हुए चादरें एक जैसे थोड़ी खरीद लेंगे। आप बिल्कुल डिफरेंट डिफरेंट चादर खरीदिए, लेकिन फिर भी फिर भी आप उन्हें अपने पर्दे और दीवारों से मैच कर सकते हैं। मैं आपको देखिए बताती हूँ बिछ के, ये कितनी सुंदर लग रही है पर्दे से मैच करती हुई, जबकि ये बिल्कुल अलग कलर की है। अब आप देखिए इसका प्रिंट थोड़ा बड़ा है, पर्दे का प्रिंट छोटा है। अगर आप बहुत बड़े बड़े प्रिंट की, बड़े बड़े फ्लोरल्स की बेडशीट बिछा रहे हैं तो फिर पर्दे बहुत न्यूट्रल शेड के हों या छोटी छोटी फूल पत्ती हो, प्लेन हो तो और ही अच्छा। और मैंने इस पर पिलो वाइट लिए, पिलो डार्क नहीं लिए। ये आप करके देखिए, अगर डार्क पिलो ले लूँगी तो उतने अच्छे नहीं लगेंगे। जैसे ही वाइट पिलो लगाया तो बेडशीट जो है ना हाईलाइट हो गई बेडशीट। और आपका देखिए रूम, जब हम इतनी डार्क बेडशीट बिछाएंगे तो वाइट के कंपैरिजन में ये रूम थोड़ा छोटा दिखेगा। पर ये मेरा रूम बड़ा है तो रूम साइज की प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, अगर ऐसी बेडशीट बिछा रहे हैं, बड़े बड़े फूल के पर्दे डाल देंगे तो बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। और रूम में देखिए बहुत सारा कुछ सोफ़ा वगैरह नहीं है, पता चला आपने डार्क कलर का एक सोफ़ा भी डाल दिया, एक बड़ी सी टेबल भी पड़ी है, बड़े बड़े फूल पत्तियों की पर्दे हैं, वैसे ही बड़े बड़े फूल पत्तियों की आपने बेडशीट बिछा ली तो मज़ा नहीं आएगा। आप ये चेक है और प्रिंट थोड़ा सा बड़ा ही है, लेकिन पर्दों में प्रिंट छोटा है। और जो सनमाइका है वो बिल्कुल न्यूट्रल शेड की है, नेचुरल वुड शेड की है, तो सब कुछ मैच हो रहा है। और मैं इसमें कुछ चेंज करके भी बताती हूँ। अभी मैं देखिए एक डल शेड का जो पिलो कवर है, जो मेरे दूसरे बेडशीट का है पर इसे मैच करता है, <clears throat> और मैं लगा के बताती हूँ, उसके बाद आप देखिएगा कैसा लगता है। मैं कई बार ये भी करती हूँ, हर बेडशीट में उसके रंग का पिलो लगाती हूँ और उसके पीछे एक पिलो वाइट भी लगा देती हूँ, कुल मिला के चार पिलो कर देती हूँ। डबल पिलो लगाती हूँ लेकिन वाइट पिलो रहता ही। अब देखिए आप, अब ज़्यादा अच्छा लग रहा है या वाइट वाइट में ज़्यादा अच्छा लग रहा था।
तो वाइट पिलो कवर तो आप एक्स्ट्रा अपने पास रखिए, जो इस तरह से भी कर सकते हैं। देखिए जो मैंने क्वेश्चन कहा ना, अब ये क्वेश्चन सिर्फ डेकोरेशन के लिए है। हम जब सोते हैं तो एक्चुअली पिलो ही यूज़ करते हैं, पर चाहें तो आप कभी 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 ये भी कर सकते हैं। आप चाहें तो सिर्फ एक कुशन भी यूज़ कर सकते हैं। ऐसे में ये रहेगा कि आप पिलो अच्छे से यूज कीजिए और बीच में वो एक कुशन डेकोरेशन का काम कर रहा है। तो बहुत सारे ऑप्शन खुले हैं, बस आपको ज़रूरत है आपकी क्रिएटिविटी की। मैं और बहुत सारे मल्टी कलर्ड कुशन लेके भी बताती हूँ। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि इस कमरे में अगर ऑरेंज शेड के पर्दे हैं तो मैं ग्रीन नहीं लगा सकती। देखिए मैंने मल्टी कलर्ड लगा दी है और बुरे नहीं लग रही भी। हालांकि पूरे रूम में ग्रीन का कहीं कोई वो रोल नहीं है, लेकिन दीवारें लाइट ग्रीन की हैं। अगली बेडशीट बिल्कुल प्लेन, यह वाइट तो नहीं है <clears throat> लेकिन येलोइश वाइट है, ऑफ वाइट जिसे हम कहेंगे, लेकिन प्लेन नहीं है ये, इसमें सेल्फ प्रिंट है। आप होटल्स में जाइए, इस तरह की बेडशीट बिछी रहती है, कितना अच्छा लगता है। और आप बिछ के देख बिछा के देखिए तो पता चलेगा कितनी अच्छी लगती है। इसमें मैंने डबल पिलो लगाए और दोनों ही वाइट हैं, एक ऑफ वाइट है एक वाइट है। इस तरह से जैसे ही आप बेडशीट बिछाएंगे, पर्दे आप कितने ही बड़े प्रिंट के डाल सकते हैं, बड़ा चेक डाल सकते हैं। हालांकि मेरे पर्दे छोटे प्रिंट के हैं, पर्दे ट्रांसपेरेंट है, अंदर से लाइट आ रही है, बेडशीट वाइट है, रूम बहुत बड़ा दिख रहा है, रूम बहुत उजास से दिख रहा है। और उजाले के साथ साथ आप लेटेंगे ना ऐसी जगह तो खूब सारी पीस दिखेगी, एकदम शांति दिखेगी। तो कपड़ों का रंग का, दीवालों के रंग का, पर्दों के डिज़ाइन का पूरे पूरे जो आपका इंटीरियर होता है उस पर बहुत फ़र्क पड़ता है। हालांकि मैं मैं इंटीरियर डेकोरेटर नहीं हूँ, मैं केवल उतना बता रही हूँ जितना मुझे फील हुआ। हो सकता है कि मैं गलत भी हूँ। आप अगर आप में से किसी को डिज़ाइनिंग का कुछ पता है तो आप ज़रूर कमेंट करके बताना क्या मैं सच कह रही हूँ। मैं तो जब इस कमरे में लेटती हूँ, वाइट बेडशीट होती है तो मुझे लगता है कि हाँ बहुत ही अच्छा लग रहा है, साफ सुथरा सब कुछ। और बालकनी तो है ही। यदि फ्लोर बहुत डार्क कलर का है तब तो आप वाइट ही बिछाएं। और ये बहुत ही भड़कीली बेडशीट देखिए, और इसको बिछाने के बाद रूम कैसा दिखेगा और ऐसी बेडशीट बिछाते समय क्या-क्या ध्यान में रखना है वो भी। ग्लेज कॉटन है और ये बेडशीट जो है मैक्सिमम हमारी 900, जो प्लेन वाइट थी वो 1600 की थी पिछली बार, पिछली बार जो आपने देखी जो बिछी हुई है। और ये होगी 900 से 1200 के बीच की हैं। बहुत सस्ती बेडशीट नहीं है कोई भी, 900 से कम की तो एक भी नहीं है। इसमें मैंने फिर डबल पिलो लगाए, जैसा मैं कह रही थी, वाइट प्लेन लगाए पीछे और वाइट का हल्का सा प्रिंट इसमें भी है चादर में। तो ये ट्रिक आप करके देखेंगे बहुत अच्छा लगेगा। और देखिए ये बिल्कुल कंट्रास्ट है। तो जब इस तरह की बेडशीट बिछाएं तब पर्दे अगर प्लेन हो तो बहुत अच्छा है। मेरे पर्दे ट्रांसपेरेंट हैं, छोटे प्रिंट के हैं, तो वो इसके साथ जा रहे हैं। और यदि आप ऐसे ही बड़े-बड़े फूल पत्ती वाला पर्दा बिछा देंगे तो रूम की साइज़ बहुत ही छोटी दिखने लगेगी। और कहीं फ्लोर आपका डार्क कलर का है तब तो बिल्कुल ही नहीं, और छोटा रूम हो जाएगा। सारी चीज़ें मिला के आप, आपको ना कॉम्बिनेशन बनाना ही पड़ेगा। लाइट शेड की वॉल है, लाइट शेड के पर्दे हैं, लाइट शेड का फ्लोर है, बेडशीट अच्छी ब्राइट और डार्क शेड की है। पिलो से मैंने ये इसीलिए किया कि एक वाइट पिलो लगाने से थोड़ा सा बैलेंस होता है, ये कलर को इसके जो ब्राइटनेस है उसको बैलेंस कर रहा है वाइट। बल्कि आप जो पलंग की सनमाइका लगवाते हैं उस समय भी आप ऐसे ऑप्शन रखिए ताकि आप कोई सी भी बेडशीट बिछा सकें। जैसे मेरे बेडरूम में ब्राउन कलर की सनमाइका जो मुझे अब लगता है, तब समझ ही नहीं आया, अब मुझे लगता है कि सनमाइका का शेड दूसरा होना चाहिए था। और हम कर कर के ही सीखते हैं। आप बिछा कर देखिए, आप जब दुकान से चादर खरीदें तो आप कल्पना करके देखिए कि मेरे घर की दीवारें ऐसी हैं, फ्लोर ऐसा है, कर्टन मैं ऐसे डालने वाली हूँ, तो ये बेडशीट बिछ के कैसी लगेगी। बहुत बार हम ले आते हैं बेडशीट, मेरे साथ भी हुआ है, और फिर जब हम उनको बिछाते हैं तो मज़ा नहीं आता, रूम ऐसा लगता है जैसे बहुत क्लटर हो रहा है। और ये भी ध्यान रखें कि बहुत सारा फर्नीचर नहीं रखें, बेडरूम है तो उसमें इतनी जगह तो रहे कि चारों तरफ घूमने की निकलने की जगह रहे। और ये आखिरी बेडशीट, ये बिल्कुल ब्राइट है, बड़े बड़े फूल पत्ते हैं, मेरे इसमें ये भी चल रही है। इसमें कोई विशेष मैचिंग कलर भी नहीं है, हालांकि ग्रीन का हल्का सा टोन है, ऑरेंज का टोन है, लेकिन फिर भी ये अच्छी लग रही है। इसमें मैंने पीछे बैकग्राउंड वाइट लगा सकती थी, डबल पिलो लगा सकती थी, पर मैंने नहीं लगाए। आप चाहें तो लगा सकते हैं। तो मैंने बताया अपनी समझ के अनुसार। कैसा लगा वीडियो आपको कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।